दोस्तो नमस्कार आप सभी कर स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में बात करेंगे दोस्तो मारूती सूजू की कंपनी की नेकसा सोरूम में आने वाली बलैनो गाड़ी के अपडेट प्राइस के बारे में दोस्तो इसका बेस वर्जन यानि की सिगमा वर्जन भी काफी व बारे में हैं और इसकी अगर फाइनेंस डिटेल जाना चाहते हैं यानि कि मैं इसकी कैस प्राइस तो बताऊंगा ही इसमें जेस्टी सेज कितना लगता है क्या रजिस्टेशन के चार्जिस होंगे क्या इंसरेंस के चार्जिस होंगे फास्टेग और हाईपो 30 सिकन के कितने की पड़ेगी और दोस्तों कर आपका बजट कम है आप इसे फाइनेस कराना चाहते हैं तो कम से कम डाउन पेइमेंट पर मैं आपको बैंक का ओफर बताऊंगा जो कि कम ब्याजदर पर कार लोन फाइनेस कर रहा है अपने कस्टूमर के लिए यानि कि बहुत ही कम ब्याजदर आप कार लोन फाइनेस करा सकते हैं और पर मंत की किस्त और टोटल ब्याजदर भी आपको मिलेगी तो दोस्तों पहले जानते हैं इस गाड़ी का कैस प्राइज अपडेट में क्या चल रहा है तो दोस्तों मारूती सुजू की बलैनों जो कि हमने इसका सिगमा वर्जन लिया आटियों की बात करें तो इसके लग जाएंगे 56,875 रुपे इंसरेंस के लगेंगे 32,587 फास्टेग और हाइपो थिसिकन के आपको पे करने होंगे 2,000 और बलैनों का सिगमा वर्जन आपको पड़ेगा दोस्तों अभी के समय में 7,440,462 रुपे का दोस्तों आपकी जानक बैलेंस निकल गाता है 5,440,462 रुपे का और दोस्तों ब्याजदर 7% लगाने पर दोस्तों बैंको बड़ोदा सबसे कम ब्याजदर पर फाइनेस कर रहा है कार लोन को 7% लगेगा आपका अगर आप इस बैंक से कराते हैं और दोस्तों प्रोसेसिंग फीज आपकी लोन पर टोटल ब्याज बनता है 7,44,726 रुपे का अगर आप 6 साल का प्लान लेते हैं इस डाउंट पेमेंट को करने के बाद इस लोन पर तो आपकी परवंद की किस्त बनती है 6 साल के लिए 9,214 की टोटल ब्याज बनता है 6 साल का 1,22,946 रुपे का अगर आप लेते हैं इसका 60 मही 6 साल तक के दोस्तों मैंने 2,0,000,000 की डाउंट पेमेंट पर यह प्लान बताया है अगर आपका वजट कम है या ज्यादा है तो इसके हिसाब से भी आप जो है इसको फाइनेस करा सकते हैं आप हमें कमेंट जरू करें अगर आप जो है कम या ज्यादा डाउन पेमेंट इसकी करते हैं मैं आपके हिसाब से भी इसका फाइनेस का प्लान आपको सजेश्ट कर दूंगा और दोस्तों डिटेल हैं हर्याना के एक रुगाउं सिटी की अगर आप कहीं अधर सिटी से इस वीडियो को देख रहे हैं और दोस्तों इसकी सही कीमा जाना चाहते हैं गारी की तो ना भूलें क्योंकि मैं अपडेट भरी वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए